नमस्कार दोस्तों, मैं हूं और आप देख रहे हैं data dock. इस वीडियो में काफी इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। अगर आपका कोई अच्छा बिजनेस है और आप चाहते हो उस बिजनेस को और भी एक्सपैंड करना, तो डेफिनेटली एक वेबसाइट होना काफी जरूरी हो जाता है अगर आप बहुत ज्यादा लोगों के पास अपनी चीजों को पहुंचाना चाहते हैं। और जब भी हम लोग वेबसाइट बनाने के बारे में सोचते हैं तब एक चीज ध्यान में आता है, या .in domain या फिर .com domain. मैं मेरे चैनल पे ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट अनबॉक्सिंग करता हूँ और वहां पर बॉक्स के पीछे हमेशा अगर लिखा रहता है मेक इन इंडिया फिर मेड इन इंडिया, तो मन थोड़ा खुश हो जाता है और अच्छा भी लगता है, क्योंकि हम लोग चाहते हैं हर एक चीज़ इंडिया में बने, इंडिया में मैन्युफैक्चर हो। वैसे ही .in domains या फिर .com domains, कौन सा domain आपके लिए अच्छा होगा उसके बारे में बात करने वाले हैं इस वीडियो में। सबसे जो पहला चीज हम लोगों को ध्यान में रखना पड़ता है वो है प्राइसिंग। यहाँ पर अगर .com and .in domains देखा जाए, .in domains काफी अफोर्डेबल होता है in compare to .com domain. For an example, मेरा एक बंगाली चैनल है बोंगना बंगाली। फॉर द टाइमिंग अगर मैं उसका कोई .in domain ढूंढने जाऊं तो मुझे मिल जाएगा अराउंड डेढ़ सौ रुपए के आसपास। लेकिन वहीं पर अगर मैं .com domain ढूंढने जाऊं तो उसका प्राइस पड़ेगा लगभग पांच सौ रुपए के ऊपर, मतलब लगभग तीन गुने से ज्यादा प्राइस पड़ता है। तो यहाँ पर मैंने देखा है प्राइसिंग में आपको काफी ज्यादा एक अंतर देखने को मिलता है। तो इनिशियल अगर आप .in domain से स्टार्ट करते हैं आप काफी सारा पैसा भी सेव कर सकते हैं। खाली यही नहीं, अगर .in domain देखा जाए लगभग 171 इंटरनेशनल एंड डोमेस्टिक पार्टनर के साथ अवेलेबल है। आज अगर देखा जाए most of the international company जो लोग इंडिया में बिजनेस कर रही है उनका भी .in domain है। For an example Google dot in है या फिर अमेजन .in है। इससे क्या होता है, उस ब्रांड का वैल्यू तो बढ़ता है, उसके साथ साथ जो लोग यूजर है उनको भी पता चलता है कि उनको सर्विसेज कहां से मिल रही है। सबसे बड़ा जो मिथ है या फिर मिसकंसेप्शन है वो ये है कि .com domain बेहतर चलता है .in domain से, but actually that is not the fact. Even अगर हम लोग टेक्नोलॉजिकल पार्ट देखते हैं या फिर मेरा अगर चैनल स्पेसिफिक देखता हूं, हम लोगों को कोई फोन पे 108 मेगापिक्सल कैमरा मिलता है, कोई फोन पे 12 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है। सो इट्स नॉट अबाउट कि 108 मेगापिक्सल कैमरा होने से आपको बहुत अच्छा फोटो मिलेगा, 12 मेगापिक्सल में अच्छा फोटो नहीं मिलेगा। वैसे ही इट्स नॉट लाइक कि .com domain होने से आपको बहुत अच्छा रिजल्ट्स मिलेगा, .in domain में अच्छा रिजल्ट्स नहीं मिलेगा। आपका वेबसाइट का परफॉर्मेंस टोटली डिपेंड करता है एसईओ मतलब सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के ऊपर, उसके साथ साथ आपका मार्केटिंग स्पेंड एंड कितने लोग आपके वेबसाइट में विजिट कर रहा है। एंड ये जो एसईओ मतलब सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन है, ये डिपेंड करता है आप अपने वेबसाइट को कितने अच्छे से कंस्ट्रक्ट किए हो, कितने अच्छे से आपने टैग्स डाला है। जैसे हम लोग जब वीडियो अपलोड करते हैं नीचे बहुत सारे टैग्स डालते हैं। टैग्स मतलब फॉर एन एग्जांपल अगर मैं कोई स्मार्टफोन का अनबॉक्सिंग या फिर रिव्यू कर रहा हूं तो स्मार्टफोन के नाम के इर्द गिर्द मैं चीज यहां पर डालूंगा। ये सेम चीज डिपेंड करता है जब आप अपना वेबसाइट को बनाते हैं। जब आप अपना वेबसाइट को बनाएंगे एसईओ उसके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितने अच्छे से उसको कंस्ट्रक्ट किया है एंड कितने अच्छे से आप उसमें टैग्स डाले हैं। ये टोटली आपके हाथ में रहता है। एंड उसके बाद जितने ज्यादा लोग आपके वेबसाइट को विजिट करेंगे उससे आपका रैंकिंग उतना बढ़ेगा। कुछ दिन पहले मैं एक रिपोर्ट पढ़ रहा था ऑनलाइन एंड वहां पर एक काफी इंटरेस्टिंग चीज मुझे नजर में आया कि जो अकाउंट्स हैक होता है उनमें से 75% से ज्यादा अकाउंट जिनका पासवर्ड काफी सिंपल होता है, फॉर एन एग्जांपल 1 2 3 4 0 0 0 0 या फिर 1 1 1 1 ऐसा होता है। तो इससे एक चीज पता चलता है कि आपका सिक्योरिटी कुछ हद तक आपके हाथ में भी रहता है कि आप उसको किस हिसाब से इस्तेमाल करते हैं। Same thing goes to the domain industry. Domain industry में एक काफ़ी बड़ा मिथ है कि dot com domains are much more secure than dot in domains, but actually that is not the case. Security totally depend करता है एक वेबसाइट के ओनर के ऊपर, कैसे आप उसको बनाते हैं, कौन सा कौन सा टूल्स एंड टेक्निक्स आप इस्तेमाल करते हैं उसके ऊपर। तो यहाँ से एक चीज पता चलता है कि whether it's a dot com domain या फिर dot in domain doesn't matter until and unless how you are constructing that website. तो सिक्योरिटी टोटली आपके खुद के हाथ में है, तो इससे डॉट इन या फिर .com domains का कोई वास्ता नहीं है। डॉट इन डोमेन्स के अंदर आपको बहुत सारा ऑप्शंस मिल जाता है। For an example dot co dot in, dot com dot in, dot A I dot in, dot internet dot in, dot C A dot in, dot D R dot in. इसके अलावा भी और भी बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं इस डॉट इन अम्ब्रेला के अंदर। जैसे मैं वीडियो के स्टार्टिंग में बता रहा था, अगर आप अपने बिजनेस को एक्सपैंड करना चाहते हैं, ज़्यादा लोगों के पास पहुंचाना चाहते हैं, देन मुझे लगता है website is a very good option. And India में जैसे आप अपने बिजनेस को ग्रो करना चाहते हैं, then dot in domains are very good, जिससे क्या होता है आपका जो रीचेबिलिटी वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ेगा, एसईओ में आप जल्दी रिजल्ट कर पाएंगे। एंड उसके साथ साथ make in India and made in India initiative तो है, जिससे भी हम लोग जुड़ सकते हैं इसके मदद से। domain के साथ साथ ईमेल एड्रेस भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो domain खरीदने के बाद आप अपने हिसाब से अपने ईमेल एड्रेस को भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं, अपना ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हैं। उससे अच्छा क्या होता है, आपका क्रेडिबिलिटी या फिर आपका ब्रांड का वैल्यू काफ़ी बढ़ जाता है। मतलब कोई भी कस्टमर को आप मेल कर रहे हैं, फॉर एन एग्जाम्पल आपका चैनल का नाम है या फिर आपका कंपनी का नाम है एक्स वाई जेड कंपनी, तो आप ऐसा मेल कर सकते हैं care at at the rate of X Y Z dot in, तो उनको पता चलेगा ये मेल पर्टिकुलरली आपके कंपनी के तरफ से गया है। मेरा अगर कंपनी का नाम है data dock, तो मैं ऐसे मेल आईडी बना सकता हूँ care at the rate data dock dot in, तो उनको पता चलेगा ये जो मेल है मेरे तरफ से गया। इससे क्या होता है, एक ब्रांड वैल्यू बढ़ता है, एक ट्रस्ट बढ़ता है कस्टमर को आपके ऊपर। वीडियो के आखिर में आप सबके लिए एक एक्सक्लूसिव ऑफर है। कुछ दिन बाद ही हम लोग अपना सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट करने वाले हैं, उसके लिए कुछ एक्साइटिंग ऑफर्स आने वाला है, तो उसके लिए stay tune for that. And ये वीडियो कैसा लगा डेफिनेटली आप कमेंट करके बताना। मैंने कोशिश किया अपने तरफ से आप सबको समझाना कि dot in domain and dot com domain के अंदर क्या क्या डिफरेंसेस हैं, एंड अगर आप अपना बिजनेस को एक्सपैंड करना चाहते हैं, वेबसाइट का कितना महत्व होता है उस चीज़ के बारे में। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड डेटा को सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसी लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए। तो इस वीडियो में अभी तक इतना है। This your host Amit signing off from Datadock. Hope to see you in my next video. Bye bye.